नमस्कार साथियों आज आएक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार PBR स्टडी में आप देख रहे हैं क्लास 10th NCRT Math 10th की परिछा देने वालों के लिए भी और Math सीखने वालों के लिए भी ये क्लास पूरता हिंदी मीडियम में होगी इंग्लिस दोनों समझेंगे ठीक ना तो सी बेसी यूपी दोनों बोर्ड के लिए अच्छा होगा क्योंकि NCRT पैटर्न सभी में समान होता है ठीक ना चलिए यह पार्ट नमबर 11 होगा आपका जिसमें कुश्चन नमबर 3 तक हम लोग पहुंच चुके हैं और कुश्चन नमबर 3 का हम लोग कुश्चन पहला करेंगे ओके चलिए कि साल्फ दा फालूइंग फियर आफ लिनियर एक्वेशन बाइदा सब्स्ट्यूशन एंड क्रास मल्टिप्लिकेशन मेथेड कहने का मतलब यह है कि दिये गए समय करणों को परतियस्थापन और तिर्षा गुड़ा वाला जो होता है क्या बोलते हैं करास मल्टिपल दोनों मेथेड से हल कर यह तो पहले हम परतियस्थापन करेंगे यानि कि सब्स्ट्यूशन वाला करेंगे चलिए यहां से यक्स का मान निकाल लो सिकेंडी क्वेशन से तो साथियों यह तीन एक्स बराबर अकर दो वाई उधर जाए अगर बेसिक नहीं आता तो नंबर पर संपर्क करिए और यह समझीए कि क्यूं हो गया कैसे हो गया इसको पांच लाइन में बताएंगे ठीक ना चलिए तो यह हो गया इतना आगे देखना अब यहां पर लिखो यक्स का मान मान समी करण एक में रखने पर याद रहे दो में न रखना क्योंकि दो से ही इसको हम निकाले हैं तो समी करण एक है आठ यक्स की जगा पर यह पूरा जंजाल रख दो चार माइनस दो वाई बटा तीन और धान यह पांच वाई और इक्वल क्या है नो ठीक ना यही तो है कोई और मुसीबत तो नहीं न चलो आगे हल कर लेते हैं यार नीचे तो कोई दिक्कत नहीं दिखने में नहीं अब इसका अंदर में गुड़ा करोगे साथियों तो क्या हो जाएगा यह आप जानते हो आठ चोग यह 32 हो जाएगा और यह माइनस आठ दूना 16 वाई और नीचे 3 है तो 3 ही रहेगा और क्या होगा यह प्लस का जो 5 वाई है यह प्लस 5 वाई याद रखना यह बीचो बीच का हिस्यदार है अब इसके नीचे एक लिख लो हल करो इसको आपस में इनका दोनों का LCM लोगे 3 आएगा भाग हल करना आपको आता होगा ना फ्रेक्शन हो गए रहा तो इनका हल करेंगे तो 3 LCM आएगा एक से भाग करोगे जब किसमें 3 में तो 3 ही आएगा कोई फरक नहीं जब 3 से भाग करोगे 3 में तो 1 आएगा यानि एक से इसमें गुड़ा करोगे इसमें कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन जब एक से भाग करोगे 3 में तो 3 आएगा और 3 से 5 में गुड़ा करोगे तो 15 होगा अगर आपको भिन्नों का हल आता है तो यह आजाएगा अगर भि यह यह बटा तीन बड़ाबर करना हो आगे हलकर लो बढ़ाके चलो जल्दी जल्दी बताओ मान कितना आए भटाफट बताओ यह का मानं कितना करो आप लोग फटाफट निकाल लिया करो इसके नीचे एक लिख लो क्रास मल्टीपल कर लो यार यह नीचे देखना पहले इतना यहां किया फिर वहां इतना किया और फिर यहां आ गए तो यह नीचे देखना लाइन की नीचे 32-y बराबर 27 तो माइनस का y बराबर क्या हो जाएगा 27-32 तो माइनस का y बराबर माइनस का 5 यनि की y बराबर 5 y की बैलू आ गई 5 नोट कर लो इतना ठीक ना अब क्या करोगे अब फिर इधर साइड आ जाएंगे देखे अगर नहीं लिख पा रहे न तो वीडियो को रोक रोक करके लिखे और हाँ अगर डेली रेगुलर क्लास देखना है तो उपर देखो लिखा है न PBR Study 3.0 चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि ये क्लास 10 वाली न PBR Study चैनल नमबर 3 पर ही चलती है इस चैनल पर परियाग राजवाले पर बहुत कम चलती है तो उसी पर आप लोग पूरा देखो लेकिन इस चैनल को आई से सर्च करना PBR Study 3.0 रस हम लोगा के 0 लगाना भोता है न किपड़ में अब लिख लो Y का मान समी करण 1 में रखने पर समी करण 1 है तो 8 यक्स धन 25 बराबर 9 तो ये 8 यक्स बराबर 9 माइनस 25 तो यक्स बराबर 16 चार 20 हाँ 16 बटाठ यानि कि कहने का ये मतलब हुआ कि यक्स बराबर माइनस का दो आ रहा है देखो माइनस में आएगा भी कि नहीं आ रही सुरू से अगर हम देखीं वैसे तो सही लग रहा है ठीक है ओके राइट है चलो नोट कर लो नोट कर कर लो जल्दी से हो गया इतना तो ये तो हो गया आपका सब्स्ट्यूूशन डोनो से पूछा sat तो अब हम करेंगे कौन सा मेथेड क्रास मल्टिपिलिकेशन मेथेड इसको जल्दी से चापो फटा-फट और नहीं चाप पा रहे हैं तो वीडियो को रोख करके रखो ठीक ना रोख करके रखो और फिर चापना बाद में अब लिखो यह हो गया ना ओके है ना एकदम मस्त ल लिख लिए ना चलिए अब लिखिए क्रास मल्टिपिलिकेशन मेथेड से चाहे इसको अगर आप इंगलिस में लिखना चाहते हो तो इंगलिस में लिख लो नीचे लिख लो हैंस एक्स एक्कॉल माइनस टू एंड़ इक्वाल फाइफ और देखे साथियों इसमें सूत्र याद करना बहुत बड़ी मुसीबत होती है तो सूत्र के बारे में मैं आपको बता दूँ बहुत आसान तरीका होता याद करने का क्रास मल्टिपलिकेशन में यह फार्मूला लगता आप सभी जानते हो यक्स आपान नीचे एक होता एवन बीटू बीवन सी टू ऐसे कुछ होता बड़ा आजीब सा ना लेकिन याद नहीं होता है उसको याद करने का एक आसान तरीका मैं आपको बता दूँ देखो इसमें खेला कुल मिला के क्या होता है एबी और सी का होता है एबी सी का खेला होता है तो इसमें पहले बी और सी का रहता है एक्स वाले में क्या रहत होता है b1 c2 माइनस अगर इसमें b1 है तो इसमें b2 हो जाएगा यह c2 था उसमें c1 हो जाएगा तो यह हो जाता है b2 c1 कितना आसान है न और y बराबर यह याद रखना पहले में b c रहेगा दूसरे में c a रहेगा तो ऐसे इसमें हो जाएगा C और A रहेगा यानि कि C1 और A2 माइनस फिर A1 और C2 और जो इधर होता इसमें A और B रहेगा A और B रहेगा मतलब A1 B2 माइनस B1 A2 बस इसी में मान रखने हैं लेकिन आप कहोगे कि ये मान आएंगे कहां से कैसे मिलेंगे तो भाई इसका तुलना कर लो न A1 X प्लस B1 Y प्लस C1 इकल 0 वाले से तो तुलना कर लो A1 B1 C2 A B2 सब निकाल लो मान एक तरफ से तो इसका मान हम यहां निकल वा नहीं रहें आप कहीं से भी निकाल सकते हो देखो मैं इधर साइड में कर दे रहा हूँ चलो यह जरूरी नहीं कि आप इसको एकजाम में लिखो यह मान निकाल करके दिखाओ कोई जरूरत नहीं है इसको आप रफकार में भी करके यहां रख सकते हो तो यहां पर देखो जदा डिस्क्राइब नहीं करना A1 कमान 8 और B1 कमान 5 और C1 कमान माइनस करना हो नहीं समझ में आएगा बताना A2 कमान 3 B2 कमान 2 और C2 कमान माइनस कर चार ठीक ना रख तो सभी को फटा फट इसी मिला के ढखेल दो हो जाएंगे अब यह मान हम रखेंगे लेकिन कहां रखें मुसीबत यह है चूंकि यहां पर जगा तो है नहीं तो यह साइड में मैं थोड़ा फट जगा बनाता हूँ देखो दिख तो रायना पूरा चलो बहुत अच्छे तो साथियों यहां पर हम इन मानों को रखने की कोशिस करेंगे देखना पूरा क्या खेल होता है यह पूरा उधर मान रखेंगे यक्स अपान देखना यक्स अपान बी वन सी टू देखो बी वन क्या है यहां से देखना बी वन पाँच है चलो रखी देते हैं C2 क्या है भाई मान रखने में तो time लगेगा C2 क्या है ये देखो minus का 4 है ये हो गया इतना ये अभी इतने का मान हुआ B1 C2 का minus का चिन लगाओ बीच में देखो समझाने में time लगेगा B2 C1 B2 का मान देखो 2 है वहाँ और C1 का मान क्या है minus 9 है यानि कि 2 गुड़ा minus का 9 ये अभी एक मुसीबत दूर हुई अभी एक और भी है Y वाले में आ जाओ C1 A2 C1 का मान देखो minus 9 है A2 का मान 3 है तो ये हो जाएगा Y अपान C1 A2 C1 minus का 9 और A2 3 और फिर बीच में minus था minus A1 C2 तो A1 C2 रख दो क्या हो जाएगा A1 C2 या फिर इसे C2 A1 कर सकते हो मतलब वही हुआ कुल मिला करके ठीक ना कोई उसमें इताउदर नहीं करना है तो A1 का मान क्या है 8 है ना C2 का मान क्या है minus का 4 है तो 8 गुड़ा minus का 4 अगर इसको minus का 4 गुड़ा 8 करोगे तब भी वही आएगा और बराबर देखो तो जगा नहीं बच रही यार उधर साइड में ये तो उधर जगा नहीं बच रही बड़ा लोचा हो जा रहा है देखे साथियों एक बात बहुत ध्यान से समझना वो ये है कि जो 1 अपान A1 B2 और B1 A2 था इसका मान रखने के लिए उधर साइड में इधर जगा नहीं बोर्ड खतम हो जा रहा ना तो इसलिए हम इसको आगे लिख दे रहे नीचे बाकी आपके कापी में जगा होगी तो पहले इसको लिखना फिर बराबर इसको लिखना फिर ये नीचे वाला इसी के बराबर में लिखना आगे लिखना नीचे मत लिखना ठीक ना? बराबर में लिखना आप क्या करेंगे हल करेंगे हम उसको इधर साइड में लाकर के ध्यान से देखना आपके मन में बहुत सारे ख्याल आ रहे होंगे कि ये इतना बड़ा बड़ा बन जा रहा है ये कैसे होगा लेकिन अगर आप 10th में अच्छे से पढ़े हो मेहनत की हो तो बहुत आसान है यार ये और हाँ बेसिक कांसेप्ट आप सीखिए चाह जैसे भी सीखिए क्योंकि बेसिक कांसेप्ट अगर नहीं आएगा तो फिर इसमें मुस्कित आएगी हम् चलो, हल करेंगे गुड़ा करोगे तो 20 हो जाएगा तो ये हो जाएगा यकस अपान माइनस का 20 और फिर माइनस का चिन है और दूरी नह आटारा माइनस में आएगा माइनस माइनस पलस का आठारा हो जाएगा ओके ठीक, अगला 9 का 3 में गुड़ा करोगे माइनस 27 हो जाएगा 8 का 4 में करोगे 32 और वो पलस हो जाएगा यानि माइनस का 27 पलस 32 देखो यहाँ जगा बन जा रही क्योंकि छोटा हो जा रहा है इसको करोगे 8, 2, 16 और 5, 3 15 तो यह 16 माइनस 15 है ना कितना आसान निकाल लो आगे हल कर लो एक लाइन और यहाँ एरो लगा लो यह हो जाएगा यक्स अपान माइनस का 2 इक्वली यवाई अपान 5 और 1 अपान 1 यहाँ से यक्स और वाई के मान निकालने हैं करोगे क्या वही करेंगे जो अभी तक करते आए हैं एक बार इसको C के बराबर कर लो A वाले को और एक बार A को B के बराबर कर लो तो चलिए कर लेते हैं इसमें क्या जाता हमारा है ना अंसरी तो लाना है तो एक बार पहले वाला तीसरे के बराबर कर लो और एक बार पहला वाला दूसरे के बराबर कर लो चलिए ओके तो यक्स अपान माइनस का 2 इक्वल 1 अपान 1 यक्स कमान माइनस 2 आ गया ठीक एक बार इन दोनों को बराबर कर लो आपस में फिर क्या होंगे लेकिन मज़ा नहीं आएगा इस तरफ नहीं आएगा आप ये बराबर करोगे ठीक ना य बटा 5 बराबर 1 अपान 1 समझ गये ना तीनों आपस में बराबर हैं तो आप इसको इसके बराबर कर सकते हो इसको इसके बराबर कर सकते हो इसको इसके बराबर भी कर सकते हो लेकिन इस तरह मान नहीं आएगा तो यहां से y command क्या आएगा 5 इस तरह से आपने देखा yaks command minus 2 आया था substitution method में भी आया cross multiplication method में भी वही आया है ना तो आप पूरा समझ गया होंगे साथियों अगर कोई confusion हुई तो निसंकोज बताना और हाँ अगर आप इस class को facebook पर देख रहें चैनल नंबर तीम पर आपकी 10th की NCRT में चलती है यूटूब में सर्च करना है VVRA study 3.0 अगर आप इसे यूटूब पर देख रहें तो facebook पर VVRA study सर्च करके पेज को like करना जिससे आपको सारी कलासे मिल सकें और play store पर बिल्कुल free में VVRA study का apps उपलब्ध है उसे install करना और देखते रहना जैहिन चलते चलते एक बिनमर निबेदन होगा आप सभी से कि इस कलास को अपने कम से कम 5 मित्रों में जरूर सेर करना साथियों 5 मेरे इतन 2 में जरूर करना कुछ न कुछ करना अगर करोगे न तो वादा रहा कि सारी कलास यूटूब में बिल्कुल free मिलेंगी एक तरफ से सुक्रिया